देखो बच्चों, आज हम सेट एग्ज़ाम नवंबर 2022 का नौवीं क्लास का सामाजिक विज्ञान का जो आज पेपर हुआ था बच्चों का, उसको आज हल करेंगे, उसको हम आपको समझाएंगे। इसमें देखते हैं पहला जो क्वेश्चन है है आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया? देखिए इस ये जो चार ऑप्शन है इनमें से राइट आंसर आएगा सुभाष चंद्र बोस। वैसे तो आज़ाद हिंद फौज का जो गठन है 1943 में जापान में किया गया था श्री रास बिहारी बोस जी ने। ये जो आज़ाद हिंद फौज थी इसका गठन भारत को अंग्रेज़ों से स्वतंत्र कराने के लिए किया था। और इस जो आज़ाद हिंद फौज थी इसको इंडियन नेशनल आर्मी आईएनए के नाम से भी जाना जाता है। तो इन ऑप्शनों में सही उत्तर आएगा सुभाष चंद्र बोस। आज़ाद हिंद फौज का गठन किसने किया था बच्चों? रास बिहारी बोस ने। लेकिन ये जो ऑप्शन है इसमें राइट आंसर आएगा सुभाष चंद्र बोस, क्योंकि इस आज़ाद हिंद फौज का जो बाद में बागडोर थी वो सुभाष चंद्र बोस ने संभाली थी। अगला प्रश्न है, भारत में मानसून का आगमन कब होता है? यानी कि भारत में मानसून पवनें कब आती हैं? देखिए ये हमारा भारत है, भारत का जो दक्षिणी हिस्सा है मैंने आपको दिखा दिया, इसमें भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून पवनें आती हैं, हिंद महासागर से हमारे भारत की ओर आगे बढ़ती हैं। और ये जो मानसून पवनें हैं सबसे पहले केरल में आती हैं। ये ध्यान रखना है, मानसून पवनें भारत में सबसे पहले किस राज्य में आती हैं बच्चों? केरल राज्य में आती हैं। और कब आती हैं? जो जून का पहला सप्ताह होता है उस सप्ताह में आती, एक जून से लेकर के सात जून के बीच में आती हैं। तो इसका सही उत्तर आएगा जून के प्रारंभ में। भारत में जो मानसून पवनें आती हैं वो जून के प्रारंभ में आती हैं और सबसे पहले केरल में आती हैं, आपने ध्यान रखना है बच्चों। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन क्या कहलाती हैं? हमारा भारत जो है उसके उत्तरी भाग में जब ग्रीष्म ऋतु पड़ती है तो उस ग्रीष्म ऋतु में बहुत ही तीव्र झुलसाने वाली पवनें चलती हैं और उन पवनों को हम लू कहते हैं। तो इसका उत्तर क्या आएगा? लू। ये बहुत ही गर्म है होती हैं और ये जून के महीने में चलती हैं। ये राजस्थान, दक्षिण पश्चिमी हरियाणा और पंजाब के इलाकों में ये पवनें चलती हैं। ये पवनें मुख्य रूप से रेतीले क्षेत्र से उत्पन्न होती हैं और ये हरियाणा की तरफ बहती हैं और ये गर्म होती हैं ये पवनें। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अगला हमारा प्रश्न है, मताधिकार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखा है, चुनाव लड़ने का अधिकार, मत देने का अधिकार, सार्वजनिक पद धारण करने का अधिकार, एसोसिएशन बनाने का अधिकार। तो इसका सही उत्तर आएगा मत देने का अधिकार। यानी कि राज्य के नागरिकों को देश के संविधान द्वारा हमारा जो देश का संविधान है उसके द्वारा ये नियम है कि राज्य के जो नागरिक हैं वो प्रदत्त सरकार चलाने के लिए अपने प्रतिनिधि निर्वाचित करने का अधिकार रखते हैं, उसी को मताधिकार कहते हैं। यानी कि वो अपने मत देने का अधिकार है भारतीय संविधान के अनुसार। तो इसका सही उत्तर आएगा मत देने का अधिकार। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री रोजगार योजना कब शुरू की गई? देखिए इसमें ऑप्शन दे रखे हैं 1990, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे। तो इसका सही उत्तर आएगा उन्नीस सौ तिरानवे। यानी कि जो प्रधानमंत्री रोजगार योजना है वो उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू की गई थी। ये जो रोजगार योजना है ये केंद्र सरकार की पहल है, यानी कि केंद्र सरकार ने इसको लागू किया था, चलाया था। इस योजना में क्या है, जो बेरोजगार युवक हैं उन बेरोजगार युवकों को स्वयं रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए और उनको लोन आदि सुविधा देने के लिए ये योजना चलाई थी। तो इसका सही उत्तर बच्चों उन्नीस सौ तिरानवे आएगा। आगे है रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, रिक्त स्थान भरो। अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा खाली स्थान में दिया। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि जो अंग्रेजों भारत छोड़ो का जो नारा है वो महात्मा गांधी ने दिया था। कब दिया था? 9 अगस्त 1942 को। 9 अगस्त 1942 को मुंबई के गोवालिया टैंक मैदान में महात्मा गांधी ने अंग्रेज़ों से तुरंत भारत छोड़ने को कहा और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सबसे शक्तिशाली आंदोलन की शुरुआत की। तो इसमें खाली स्थान में क्या आ जाएगा? उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बयालीस में ये दिया था, 9 अगस्त 1942। अगला प्रश्न है, मानसून की परिभाषा क्या है? मानसून किसे कहते हैं? तो बहुत ही सिंपल सा आसान क्वेश्चन है। मानसून, मानसून जो है वो अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है। मौसम जिसका अर्थ होता है कि चलने वाली वे पवनें जो ऋतु के अनुसार अपना मार्ग बदल ले उसको मानसून कहते हैं। यानी कि ऐसी पवनें जो ऋतु के अनुसार, सीजन के अनुसार अपना मार्ग बदल लेती हों उसको मानसून कहते हैं। और भारत की जो जलवायु है वो मानसूनी है, यानी कि दक्षिण पश्चिमी मानसून एक ऋतु है जिसमें दक्षिण पश्चिमी मानसून आगे बढ़ती है तो वर्षा कर देती है।
जब ये मानसून पवनें शीत ऋतु में वापस मुड़ जाती हैं हिमालय से टकरा करके, तो इनकी दिशा हो जाती है उत्तर पूर्वी। तो इसकी परिभाषा क्या आएगी? मानसून अरबी भाषा के मौसम शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है वे पवनें जो ऋतु के अनुसार अपना मार्ग बदल लेती हों, उनको मानसून कहते हैं। अगला प्रश्न है, उपचुनाव क्या है? उपचुनाव मुख्य चुनाव के बाद होने वाले चुनाव को उपचुनाव कहते हैं। यानी कि कोई चुनाव हुआ और उस चुनाव पर कोई भी पद धारण कर लेता है, बाद में उसकी मृत्यु हो जाती है या वो उससे त्याग पत्र दे देता है या किसी कानून के अनुसार वो उस पद से हट जाता है, है तो उसके स्थान पर जब दोबारा इलेक्शन किया जाता है, चुनाव किया जाता है, तो उसको उपचुनाव कहते हैं। अगला प्रश्न है, चुनाव आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो चुनाव आयोग के जो सदस्य हैं उनकी नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। तो इसका सही उत्तर क्या आएगा? भारत का राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, गरीबी रेखा का आकलन कौन करता है? बहुत ही आसान प्रश्न है। जो गरीबी रेखा का आकलन है उसको योजना आयोग करता है। ये जो योजना आयोग है अब इसका नाम बदल करके नीति आयोग हो गया है। बच्चों क्या नाम हो गया है इसका? नीति आयोग। ये जो नीति आयोग है ये हर वर्ष के लिए समय समय पर गरीबी रेखा और गरीबी अनुपात का सर्वेक्षण कराता है और सर्वेक्षण के आधार पर वह आकलन करता है कि देश में कौन लोग गरीब है, कौन अमीर है। तो इसका सही उत्तर आएगा नीति आयोग, यानी कि योजना आयोग का अब नाम बदल करके बच्चों नीति आयोग कर दिया गया है। धन्यवाद। ये जो आज का जो सेट का जो पेपर था सामाजिक विज्ञान का नौवीं कक्षा का, ये मैंने आपको करवाया। इसके छोटे प्रश्न हमने कर लिए हैं और यदि आपको इसमें कोई दिक्कत है तो आप कमेंट में लिख सकते हो। और कल जो हमारा ज्योग्राफी का पेपर होगा प्लस वन और प्लस टू का, उनको देखने के लिए लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।